हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो ओवर यूट्योब चैनल वास्तु घ्यान आप सबका अमारे यूट्योब चैनल वास्तु घ्यान पर हार्दिक स्वागत है दोस्तों, आज हम वास्तु घ्यान में आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसे खास उपाए जिने आप अगर दिपावली के दिन करेंगे तो यकीनन आपकी तिजोरी पैसों से भर जाएगी दिपावली के दिन यूट तो लक्षमी गनेश की पूजा ही उन्हें परसन करने के लिए काफी है लेकिन देवी लक्षमी की कृपा आप पर जल्दी हो इसके लिए आपको दिपावली के दिन एक छोटा सा काम जरूर कर लेना चाहिए दिपावली के दिन एक पीपल का पत्ता तोड़कर घर में ले आए द्यान रखें पत्ता कटा फटा हुआ ना हो इस पत्ते पर ओम महालक्षमे नमा लिखकर पूजन स्थान में रख दें इसके बाद जब शनिवार आए तो पत्ते को पीपल की जड़ में रख दें और दूसरा पत्ता लाकर पूजा स्थान पर रख दें यह प्रकिर्या हर शनिवार करने पर आप देखेंगे कि आपके घर में दन का आगमन बढ़ रहा है दोस्तों दिपावली की रात लोंग और इलाइची जलाकर उसका बसम बना लें इस बस मक देवी देता को तिलग लगाएं इस तांतरिक पर्योक से लक्षमी की क्रिपा प्राप्त होती है दिपावली के दिन किनर को मिठाइया और कुछ पैसे दें बदले में किनल से एक रुपए का सिक्का मांग कर अपनी तिजोरी में रख ले या टोट का गरीबी दूर करने के लिए बड़ा ही कारकर माना जाता है दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि इस वर्ष रविवार के दिन दिपावली है इसी लिए सफेद रंग की वस्तों का दान करें इससे आपके गर में सुक समरीदी बढ़ेगी और धन का आगमन होगा बरगत के पत्ते पर हल्दी से स्वास्तिक बना कर तिजोरी में रखें आपकी तिजोरी में धन बढ़ता जाएगा दिपावली की रात अपने घर में शिरी यंत्र स्थापित करें यह बड़ा ही शुब होता है और इसके इलावा दिपावली की रात कनकधारा स्त्रोत का पाठ भी दन ब्रीदी में कारगर माना गया है तो दोस्तों यह है हमारा आज का टोपिक जिसमें हमने आपको पताए कुछ खास उपाए जिने आप अगर दिपावली के दिन करेंगे तो आप पर मालक्षमी की असीम क्रीपा होगी और आपकी तिजोरी दन से भर जाएगी अगर आप भी इस दिवाली पर मालक्षमी की असीम क्रीपा प्राप्त करना चाहते हैं तो इन बताएगे उपाएँ में से कोई एक भी उपाए करके देखे यकीनन आपकी तिजोरी बर जाएगी अगर आपको हमारी वीडियो फाइदे मन लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें लाइक और कमेंट करके अपना फीड़बेक भी दें और हमारे चैनल वास्तो ग्यान को सब्सक्राइब करना ना बोलें हमारे आपको जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ थैंक्स पूर वाचिंग